गाइस, बहुत सारे लोग आज की तारीख में आपको ये बोलते होंगे कि अगर आपका बजट 20 से पच्चीस हज़ार रुपये के बीच में है तो आज की तारीख में आपको कोई ढंग का लैपटॉप नहीं मिल सकता। गलत बोलते हैं वो लोग। आज की तारीख में 20 से पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर एक से एक धमाकेदार लैपटॉप आपको देखने को मिल जाएंगे। हाँ, थोड़ा सा रिसर्च मुझे ज़्यादा करनी पड़ी इसके लिए, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप देख रहे हैं एक बड़े ब्रांड का लैपटॉप जिसके अंदर आपको जेन्युइन विंडोज़ 10 का सपोर्ट भी देखने को मिल जाए, यहाँ तक कि टच स्क्रीन या टू इन वन लैपटॉप की बात करूं, HDD का ऑप्शन तो देखने को मिलेगा ही, साथ ही आपको SSD का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा और Thin and Light Laptop भी आपको इस रेंज के अंदर जो है वो देखने को मिल जाते हैं, जो कि यार काफ़ी अच्छी बात है। तो अब तो आप ये नहीं बोल सकते ना कि 20 से पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर आपको वैरायटी ऑफ लैपटॉप्स देखने को नहीं मिलेंगे। ढूंढ के लाया हूं आपके लिए वो टॉप 5 लैपटॉप्स 20 से पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर। तो अगर आपका बजट आज की तारीख में ये है, 100% श्योरिटी के साथ आपको लैपटॉप मिलने वाला है। सभी लैपटॉप्स के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके चेकआउट जरूर कीजिएगा। और जैसा कि मैंने बोला, पहला ही लैपटॉप जो है वो Thin and Light सीरीज में आता है, Asus का VivoBook 15, जहां पर आपको एक बड़ी 15.6 इंच की HD स्क्रीन देखने को मिल जाती है और ये एक एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है, तो अगर आप बहुत देर तक लैपटॉप पे काम करते हैं तब भी आपकी आंखों पर कोई खास असर नहीं पड़ने वाला है। चार जीबी की आपको यहाँ पर रैम देखने को मिल जाएगी, जिसको आप अपग्रेड भी कर सकते हैं आने वाले टाइम में, फुली अपग्रेडेबल है। आठ जीबी की रैम भी कर सकते हैं, डबल ऑफ द रैम भी कर सकते हैं। SSD का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर मिलने वाला है, दो सौ छप्पन जीबी की SSD आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। फुल साइज का कीबोर्ड आपको देखने को मिलता है, तो न्यूमेरिक कीपैड भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करूं अगर मैं ग्राफिक्स की, तो यहाँ पर आपको इंटेल के अल्ट्रा HD ग्राफिक्स 600 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और अगर मैं बात करता हूँ ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो Windows 10 का लाइफ टाइम वैलिडिटी वाला होम एडिशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बोला कि ये Thin and Light सीरीज में आता है, तो सिर्फ 1800 ग्राम का वेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और बैटरी बैकअप की अगर बात करूं तो 6 से 6.5 घंटे का बैटरी बैकअप आपको बहुत ही आराम से इस लैपटॉप में मिलने वाला है। अगर मैं बात करता हूं प्राइस की, तो Asus VivoBook 15 आपको देखने को मिल जाता है बाईस हजार नौ सौ नब्बे रुपए के अंदर। And this laptop is powered by Intel Celeron N4020 processor, जहां पर आपको बेस स्पीड 1.1 गीगाहर्ट्ज की देखने को मिल जाती है एंड बूस्ट अप स्पीड आपको 2.8 गीगाहर्ट्ज की देखने को मिल जाएगी। बाकी पोर्ट्स की बात करूं तो लगभग सभी पोर्ट्स आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे। ब्लूटूथ, वाईफाई, वेबकैम का सपोर्ट भी आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। एक तरह से फुली लोडेड लैपटॉप है बाईस हजार रुपए की रेंज के अंदर। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देता हूं, जाके चेकआउट जरूर कीजिएगा। और बात कर लेते हैं अब नंबर 2 लैपटॉप के बारे में। बहुत ही कमाल धमाल लैपटॉप है, HP की तरफ से Chromebook की मैं बात कर रहा हूं और ये भी Thin and Light सीरीज के अंदर आ जाता है। अगर आप मुझसे पूछें कि Chromebook क्या होता है, जैसे आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन यूज करते हैं, सेम आप समझ लीजिए कि आपको लैपटॉप के अंदर वो सेम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं।
टच स्क्रीन का सपोर्ट भी मिलने वाला है। तो सारी एप्लीकेशन जो आप स्मार्टफोन में यूज़ करते हैं अपने लैपटॉप में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा लैपटॉप का मज़ा तो आप ले ही सकते हो। मैंने खुद भी पर्सनली इस लैपटॉप को जो है क्रोमबुक को मैंने बाय किया है और मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है। ऑनलाइन स्टडी के लिए मैंने अपने घर में लेके दिया था। बात करूँ अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन की तो यहाँ पर आपको एक 14 इंचेस की टच स्क्रीन देखने को मिल जाती है और अगर रैम की बात करूँ तो यहाँ पर आपको चार जीबी की रैम देखने को मिल जाएगी। साथ ही सिक्सटी फोर जीबी की एसएसडी का सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाता है, जिसको आप अपग्रेड कर सकते हैं दो सौ छप्पन जीबी तक। बाकी दोस्तों इस क्रोमबुक के अंदर आपको गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, तो बिना टच करे भी आप इस क्रोमबुक को कमांड दे सकते हैं, ये काम करेगी। और अगर मैं बात करता हूँ स्पीड की तो यार बहुत ही बेहतरीन स्पीड आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। बूटअप स्पीड जो है वो ये चार से पाँच सेकंड के अंदर ही क्रोमबुक पूरा बूट हो जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लेता है। बहुत ही फास्ट ऑपरेटिंग सिस्टम मैं इसको बोलूँगा। बाकी गूगल प्ले स्टोर के तो सारे एप्लीकेशन आप बहुत ही इजीली यहाँ पर यूज कर पाओगे। दोस्तों बात करूँ अगर मैं प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको इंटेल सेलेरॉन का प्रोसेसर देखने को मिलता है और ग्राफिक्स की बात करूँ तो आपको इंटेल के अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स 600 का इंटीग्रेटेड सपोर्ट जो है वो देखने को मिल जाएगा। प्राइसिंग की अगर मैं बात करूं तो HP Chromebook 14 आपको चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का देखने को मिलता है और करंट में आपको हंड्रेड जी बी का क्लाउड स्पेस भी देखने को मिल रहा है। तो स्पेस की आपको कुछ खास इशू जो है वो नहीं होने वाली है। अगर आप ऑनलाइन काम करते हैं, मतलब वर्क फ्रॉम होम करते हैं या फिर आप ऑनलाइन स्टडी करते हैं, दोनों के अंदर ही one of the best laptop मैं बोल सकता हूँ पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे की रेंज के अंदर। और अब बात कर लेते हैं नंबर, नंबर क्या नंबर तीन लैपटॉप के बारे में। और दोस्तों ये मेरा one of the favourite laptop है इस रेंज के अंदर, Lenovo IdeaPad Slim 3। ये भी Lenovo की थिन एंड लाइट सीरीज के अंदर आता है। इसका प्राइस थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, कभी ये चौबीस हज़ार, कभी छब्बीस हज़ार, कभी पच्चीस हज़ार, ऐसे थोड़ा सा अप डाउन होता रहता है। तो जब भी पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास में हो इसको बाय ज़रूर कर लीजिएगा अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार रुपये का है। बहुत ही कमाल धमाल कॉन्फ़िगरेशन आपको देखने को मिल जाती है। चार जीबी की आपको रैम देखने को मिलेगी, दो सौ छप्पन जीबी की एस एस डी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। काफ़ी फास्ट एस एस डी है। मैंने पर्सनली इस लैपटॉप को यूज़ किया है और नॉर्मल वर्क के लिए मैंने यूज़ किया था, ऑफिस काम के लिए, और मेरे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई थी। ऑलमोस्ट एक महीना मैंने इसको इस्तेमाल किया था। स्क्रीन की अगर मैं बात करूं तो आपको एक बड़ी 15.6 इंच की हाई डेफिनेशन वाली स्क्रीन देखने को मिल जाती है और साथ ही आपको न्यूमेरिक कीपैड भी देखने को मिल जाएगा। और क्योंकि ये एक एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है तो काफ़ी देर काम करने पर भी आपकी आंखों पर कुछ खास असर नहीं पड़ेगा। अच्छा, नॉर्मली क्या होता है कि जो बजट सेगमेंट के लैपटॉप होते हैं उनके बेजल्स जो हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी थिन जो है वो बेजल्स देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी, एक तो बड़ी स्क्रीन है 15.6 इंच की, बेजल्स कम है, तो काफ़ी अच्छा आपको सिनेमेटिक एक्सपीरियंस होगा। एज टू एज आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और अगर मैं बात करूं प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको इंटेल का Celeron N N4020 processor देखने को मिलता है, जिसकी परफॉर्मेंस यार ठीक ठाक है, कोई प्रॉब्लम आपको आने वाली नहीं है। और अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो आपको प्रीलोडेड मिल जाएगा Windows 10 का home edition with life time validity. बाकी दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी Thin and Light Laptop है, तो सिर्फ 1700 ग्राम का वेट आपको देखने को मिलेगा। कंपनी क्लेम करती है कि 6-7 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, लेकिन मुझे बैटरी बैकअप जो देखने को मिला था वो चार साढ़े चार मैक्सिमम अगर मैं बात करूं तो 5 घंटे, बाकी आप एवरेज मान के चले कि 4 से साढ़े चार घंटे का बैटरी बैकअप जो है मुझे देखने को मिला। एक अच्छी बात लगी थी मुझे लैपटॉप के अंदर थोड़ा सेफ्टी सिक्योरिटी का ध्यान रखा था। वेबकैम के अंदर आपको प्राइवेसी शटर देखने को मिल जाता है और बाकी जो जूम कॉल वगैरह करते हैं तो उसके अंदर वेबकैम ठीक से काम कर रहा था और ऑडियो क्वालिटी मतलब माइक की क्वालिटी भी मुझे ठीक दिखी थी इस लैपटॉप के अंदर। तो ऑडियो के अंदर और वीडियो के अंदर या वेबकैम के अंदर मुझे कोई खास शिकायत नहीं हुई। अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार रुपये का है तो मेरे ख्याल से पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास ये लैपटॉप घूमता है। मैंने लिया था चौबीस हज़ार समथिंग रुपये का। देख लीजिएगा, मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके चेकआउट कर लीजिएगा। और अब बात कर लेते हैं नंबर चार लैपटॉप के बारे में। और गाइज ये है Asus का VivoBook X515MA, जो कि आपको चौबीस हजार छह सौ पचास रुपए का देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको चार जीबी की रैम और वन टीबी की मैसिव हार्ड डिस्क ड्राइव देखने को मिल जाती है। ऊपर से सोने पे सुहागा बड़ी स्क्रीन 15.6 इंच की HD स्क्रीन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यार स्क्रीन भी काफी बड़ी है, रैम भी ठीक ठाक है, स्टोरेज बहुत ज़्यादा, जिन लोगों को स्टोर करना होता है, मूवीज़ वगैरह डाउनलोड करते हैं, स्टोर करते हैं, डेटा को रखना होता है, डेफिनेटली उनके लिए काफ़ी अच्छा लैपटॉप हो सकता है। साथ ही जेन्युइन Windows 10 का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। और यार एक बात जो मुझे बहुत ही पसंद आई, इस बजट रेंज के अंदर आपको फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल रहा है। तो डेटा अगर आपको ज़्यादा स्टोर करना है, साथ ही safety security is your concern, then definitely it's a very good laptop, आप इसके लिए जा सकते हैं। प्रोसेसर की अगर बात करूं तो यहाँ पर आपको Intel Celeron का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है N4020। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो चौबीस हज़ार छह सौ पचास रुपये के अंदर Asus VivoBook ये लैपटॉप भी काफ़ी अच्छा है, आप इसके लिए जा सकते हैं। इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, जाके आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी आपको जहां से अच्छी डील मिले ऑफलाइन ऑनलाइन, वहां से आप बाय कर लीजिएगा। रिसर्च के लिए आप नीचे लिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं पांचवें लैपटॉप के बारे में, जो कि डिटैचेबल है, टू इन वन है। आप उसको टैबलेट की तरह भी यूज कर सकते हैं, लैपटॉप की तरह भी यूज कर सकते हैं। मैं बात कर रहा हूं Lenovo के IdeaPad D330 के बारे में, जहां पर आपको टैबलेट साइज 10.1 इंचेस की स्क्रीन देखने को मिल जाती है। ये एक टू इन वन लैपटॉप है, साथ ही आपको मल्टी टच स्क्रीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहां पर आपको चार जीबी की रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी की फास्ट स्टोरेज देखने को मिल जाती है Windows 10 के होम एडिशन के साथ। मजे की बात यह है कि आप इस लैपटॉप को 360 डिग्री भी फोल्ड कर सकते हैं। तो जब मन करा स्क्रीन को अलग कर लिया, उसको टैबलेट की तरह यूज कर लिया, जब मन करा तो लगा के लैपटॉप की तरह यूज कर लिया। और इसके अंदर दो कैमरे भी आपको देखने को मिलते हैं। रियर में 5 मेगापिक्सल का कैमरा है, फ्रंट में आपको 2 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, जो फेस अनलॉक का काम भी करता है।
तो मतलब मल्टीटास्किंग के लिए बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। आपको अगर बहुत ज़्यादा मतलब जैसे कभी टैबलेट की तरह यूज़ करना है, बच्चों को खेलने के लिए दे दीजिए, खुद भी टैबलेट की तरह यूज़ कर लीजिए, लैपटॉप की तरह यूज़ करना है लैपटॉप की तरह यूज़ कर दीजिए। विंडोज़ 10 का सपोर्ट तो आपको वैसे भी देखने को मिल रहा है, कैमरे भी आपको दो दो देखने को मिल रहे हैं। और बैटरी बैकअप की बात, अच्छा इसका वेट भी बहुत कम है, वन के जी से भी कम वेट आपको देखने को मिलेगा। आई बिलीव साढ़े आठ सौ ग्राम के आसपास का वेट है इसका, तो काफ़ी लाइट वेट है। जो ऑन द गो रहते हैं, मीटिंग वगैरह करते हैं, सेल्स प्रेजेंटेशन देते हैं, स्टूडेंट है, उनके लिए डेफिनेटली काफ़ी ये काम आ सकता है। प्राइस की बात करूं तो सिर्फ चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये के अंदर ये लैपटॉप आपको देखने को मिल जाता है। और यार बैटरी बैकअप की बात करूं तो मेरे ख्याल से इसने किल कर दिया है सबको। कंपनी क्लेम करती है कि आपको तेरह घंटे के आसपास का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आपको दस घंटे का बैटरी बैकअप भी देखने को मिल रहा है ना तो यार कमाल का एक्सपीरियंस आपका होने वाला है। बाकी ब्लूटूथ, वाईफाई, वेबकैम वगैरह सबका सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मेरे ख्याल से अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ काफ़ी अच्छी ये चॉइस हो सकती है, इसके लिए आप जा सकते हैं। तो गाइज ये थे वो पांच लैपटॉप जो आज की तारीख में पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस रेंज पे मार्केट में धूम मचा रहे हैं। आपको और किस बजट रेंज के अंदर वीडियो देखना है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। काफ़ी सारे वीडियोस मैं आपके लिए बनाना चाहता हूं और अपना सपोर्ट दिखाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। लगातार आपके लिए ऐसे वीडियोस मैं लेके आता रहता हूं। मिलता हूं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।